हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 24 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है विज्ञान। ये worksheet 23 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, सजीव एवं उनका परिवेश। तो आइए देखते हैं क्या दिया गया है बेटा आज की वर्कशीट में। विभिन्न आवासों की यात्रा, स्थलीय आवास वह पौधे एवं जंतु जो जमीन पर पाए जाते हैं। तो देखो क्या कहा गया है कि वो जीव जो क्या पाए जाते हैं, स्थल पर पाए जाते हैं। ऐसे जीव या पौधे जंतु जो क्या स्थल पर पाए जाते हैं, जमीन पर पाए जाते हैं, उन्हें हम स्थलीय जीव कहते हैं। स्थलीय जीव तीन स्थान, देखो तीन जगह रह सकते हैं, या तो वो रह सकते हैं मरुस्थल में, पर्वतीय क्षेत्र और घास स्थल, तीन जगह पर रह सकते हैं। तो एक बार फिर देखते हैं, ऐसे जितने भी पेड़ पौधे या जंतु जो कहाँ रहते हैं, ज़मीन पर रहते हैं, उन्हें हम स्थलीय आवास कहते हैं। उन्हें क्या कहा जाता है, स्थलीय आवास। तो स्थलीय आवास में क्या होता है, जैसे कि ऊंट, ऊंट कहाँ रहता है बेटा, मरुस्थल में रहता है, पर्वतीय क्षेत्र में रहने वाले और घास स्थल पर रहने वाले जीव हो सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं जलीय आवास। तो ऐसे पौधे और जंतु जो जल में पाए जाते हैं उन्हें हम जलीय आवास कहते हैं। उस, उस आवास को हम क्या कहते हैं, जलीय आवास। तो ऐसे पेड़ पौधे और जंतु जो जल में पाए जाते हैं वो कौन से जलीय जीव होते हैं, जलीय जीव। ऐसे जीवों को हम क्या कहते हैं, जो जल में पाए जाते हैं उन्हें हम जलीय जीव कहते हैं। जो स्थल में पाए जाते हैं उन्हें स्थलीय जीव कहते हैं। तो देखो जल में कहाँ रह सकते हैं, समुद्र में रह सकते हैं, झील में रह सकते हैं और तालाब में रह सकते हैं। तो अब देखिए स्थलीय पौधों की अनुकूलन विशेषताएं, देखो क्या कहा गया। देखो स्थल में पाए जाते हैं और जल में पाए जाते हैं, इसके लिए उनके शरीर में विभिन्न प्रकार की विशेषताएं पाई जाती हैं जिसकी वजह से वो वहाँ पे सर्वाइव कर पाते हैं। जैसे कि अच्छी तरह से विकसित जड़, अगर पौधे की बात करते हैं, पौधों की अनुकूलन विशेषताएं बताई गई है, तो अगर कोई पौधा कहाँ पर है, स्थल पर है, जमीन पर है, तो उसकी जो जड़ होंगी वो क्या होंगी, मजबूत होंगी। उसकी जड़ क्या होंगी, मजबूत होगी। तो अच्छी तरह से विकसित जड़। पत्तियां बहुत छोटी होती है या कांटों का रूप ले लेती है। पत्तियां क्या होंगी, या तो बहुत छोटी होंगी या क्या करेंगी, कांटों के रूप में परिवर्तित हो जाएंगी। तना हरा और मांसल हो जाता है। जो तना है वो क्या होगा, हरा हो जाएगा और क्या हो जाएगा, मांसल मतलब मोटा हो जाएगा। तना एक मोमी परत से ढका रहता है जिससे पौधों का जल संरक्षण से सहायता मिलती है। अब जैसे कि ये तना है, इस पे क्या होगा, एक मोमी, एक वैक्स नाम, वैक्स जैसी कुछ मतलब चिकनी सी चीज़ लगी रहेगी, जिससे क्या होगा कि जो पानी का लॉस हो रहा है, जो पौधों से पानी निकलता है वाष्पोत्सर्जन की क्रिया से, क्या करते हैं पौधे पानी को बाहर छोड़ते हैं, तो उस प्रक्रिया में रोक करते हैं। तना एक मोटी परत से ढका रहता है जिससे पौधों का जल संरक्षण में सहायता मिलती है, जैसे कि कैक्टस। तो ये है स्थलीय पौधों की विशेषता। अब हम देखते हैं जलीय पौधों की क्या विशेषता है। जलीय पौधों की विशेषता, पौधों में जड़ें आकार में बहुत छोटी होती है और पौधे को तलहटी में जमाए रखती है। अब देखो इस तरह का पानी होगा, जो पौधे की जड़ें होंगी ना वो क्या होंगी, इस तरह से बहुत छोटी होंगी, जो क्या करेंगी इस तरह से फैली हुई होंगी, जो क्या करेगा इसको यहाँ पर टिकाए रखेगा, तलहटी पर जमाए रखता है। पौधे का तना लंबा खोखला व हल्का होता है। जो पौधे का तना होगा ना, जैसे कि ये पौधा है, तो इसका जो तना होगा वो कैसे होगा? लंबा, खोखला और हल्का होगा। हल्का होगा तभी तो वो पानी के ऊपर तैर पाएगा, अदरवाइज वो डूब जाएगा। पत्तियां एवं फूल जल की सतह पर तैरते रहते हैं। जो पत्तियां और फूल क्या करते हैं? जल की सतह पर तैरते रहते हैं। पत्तियां मोमी तरह से ढकी रहती है जिससे जल की हानि न हो। पत्तियों पर क्या होता है, जैसे पत्तियां हैं ना, इस पे क्या होता है जल, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था कि तने पर मोमी परत होती है, वैसे ही पत्तियों पर मोमी परत होती है जिससे कि जल की हानि ना हो। जैसे कि इसका एग्जाम्पल है कलम, कमल और इसका एग्जाम्पल है कैक्टस। तो बेटा बहुत आसान वर्कशीट, बस आपको यही समझना है इसके अंदर कि क्या कहा गया है। यहाँ सिर्फ ये समझिए कि दो प्रकार के आवास होते हैं, स्थलीय आवास और जलीय आवास। स्थलीय आवास में जो जो भी जीव जंतु पेड़ पौधे स्थल पर पाए जाते हैं, ज़मीन पर पाए जाते हैं, उन्हें स्थलीय आवास कहते हैं, और जो भी जल में पाए जाते हैं उन्हें जलीय आवास कहते हैं। तो आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन दिए गए हैं बेटा। बहुत आसान वर्कशीट है आज की। नीचे दिए गए चित्रों को जलीय तथा स्थलीय पहचानिए और रंग भरिए। आपको क्या करना है, पहले इसका डायग्राम बनाना है, फिर इसके अंदर रंग भरने हैं। रंग में आपको पता है शेर का रंग कैसा होता है वो आपको भरना है। और ये बताइए स्थलीय जीव है या जलीय, तो हम यहाँ पे लिख देंगे स्थलीय आवास। इसका आवास कैसा है, स्थलीय जीव है। ये कैसा जीव है, स्थलीय। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया है बेटा। नेक्स्ट आप बताइए ये कैसा जीव है, ये पौधा कैसा है, कमल का पौधा कहाँ पे उगता है बेटा, कमल का पौधा उगता है जलीय। तो ये कैसा हो जाएगा, इसका आवास कैसा है, जलीय जलीय पौधा। ये कैसा पौधा है, जलीय पौधा। कमल, हम यहाँ पे कमल भी लिख देंगे, चाहे यहाँ पे आप शेर भी लिख दीजिए, इनका नाम लिख दीजिएगा शेर, और यहाँ पे आप लिख दीजिएगा स्थलीय। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट क्या है बेटा, इसको पहचान पा रहे हैं आप, ये क्या है बताइए क्या है बेटा, मछली। वेरी गुड। मछली कहाँ मिलती है, पानी में। जलीय जीव है या स्थलीय जीव है, तो हम लिख देंगे इसको जलीय जीव। ये कैसा जीव है, जलीय जीव। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट ये क्या है, ऊंट। ऊंट कहाँ मिलता है बेटा, हम इसको लिख सकते हैं ऊंट। ये क्या है, ऊंट। ऊंट कहाँ मिलता है, स्थलीय जीव। ये कैसा जीव है, स्थलीय जीव। हम यहाँ लिख देंगे स्थलीय जीव। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरह से आप पिक्चर नाम यहाँ पे ऐसे पिक्चर बना दीजिएगा बेटा। ठीक है, इस तरह से पिक्चर बना दीजिएगा। उसके बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे मछली, और उसके बाद आप कॉपी में यहाँ पे लिख देंगे ये क्या है, जलीय जीव है। ठीक है, इस तरह से आपको अपनी कॉपी में करना है। तो बेटा आज की वर्कशीट बहुत ही आसान है, बहुत छोटी सी, बहुत प्यारी सी वर्कशीट है। आज की वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.